तेजस्वी प्रकाश को बिग बॉस का विनर बनाना कलर्स चैनल्स के लिए बहुत भारी पड़ गया है। प्रतीक सहजपाल को पसंद करने वाले लोगों ने चैनल की नाक में दम कर दिया है। लोगों ने गुस्से में बाइकॉट कलर से लेकर टट्टी कलर्स तक के हैशटैग को ट्रेंड करवा दिया है और इसी मजबूरी में कलर्स को तेजस्वी के जीतने वाला वीडियो वूट से डिलीट करना पड़ा है। जी हाँ, वूट ने तेजस्वी के जीतने वाला हिस्सा अपनी वीडियो से काट दिया है। कल रात जब सलमान खान ने तेजस्वी को विनर अनाउंस किया तो स्टेज पर खुशी की जगह सन्नाटा छा गया। वहां मौजूद किसी भी शख्स ने खुशी नहीं मनाई सिवाय तेजस्वी के मम्मी पापा ने। ये देखने के बाद लोगों को बहुत अजीब लगा क्योंकि अब से पहले जीत पर बहुत बड़ा जश्न होता था। इसी वजह से सलमान को विनर अनाउंस करने के सिर्फ दो मिनट बाद ही शो का दी एंड करना पड़ा। तेजस्वी की जीत लोगों को कहीं से कहीं तक हजम नहीं हो रही और इसी वजह से उनका चैनल के खिलाफ गुस्सा फूट रहा है। दूसरी तरफ तेजस्वी को विनर बनाने के बाद जो सूनेपन से अपमान हुआ उसे देखकर कलर्स के तोते उड़े हुए हैं। इसी वजह से वूट ने जो फिनाले का एपिसोड अपने ऐप पर अपलोड किया है उसमें से उसमें से सलमान खान के विनर अनाउंस करने से लेकर स्टेज पर फैले सन्नाटे तक का हिस्सा काट दिया गया है और सीधा तेजस्वी की स्पीच को दिखाया गया है। देखिए, ये वो हिस्सा है जो पूरे बिग बॉस सीजन का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, लेकिन चैनल ने इसे ही काट दिया। ये बात कहीं से कहीं तक हजम नहीं हो रही। हालांकि कई लोगों ने उस हिस्से को अपने सोशल मीडिया अकाउंट से शेयर किया है, लेकिन वो रिकॉर्ड किया गया है। इस पूरे मामले पर आपका क्या कहना है, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए।